Hello everyone, Jeet Kaur TV YouTube देखने वाले सभी व्यूअर्स को मेरी तरफ से बहुत बहुत प्यार एंड सत श्री अकाल। आज मैं जो लाइव होके ये वीडियो बना रही हूँ, ये वीडियो बनाने का मेरा एक ही मकसद है कि बहुत ही तकरीबन एक साल से मैं ये नोटिस कर रही हूँ कि मेरे फ़ोटोग्राफ्स यूज़ करके बहुत सारे लोग जो है अपनी फेसबुक आईडीज़ में, फेक आईडीज़ में फेसबुक की मेरे फ़ोटोज़ यूज़ कर रहे हैं विद डिफरेंट नेम्स। आदमी भी हैं, लड़के भी हैं और I don't know ज़्यादातर लड़के ही हैं। एंड नेपाल या बांग्लादेश वहाँ की भी एक आईडी मुझे पता चली है कि मेरे पिक्चर्स लगा के फेसबुक आईडी चला रहे हैं और बहुत पुरानी आईडी है जिसमें मेरे बहुत ही ज़्यादा पिक्चर्स अपलोड किए गए हैं एंड मेरे ही प्रोफाइल पिक्चर भी है विद डिफरेंट नेम्स। तो मैं आप सब लोगों को जो भी Jeet Kaur TV यूट्यूब देखते हैं, चाहे वो बांग्लादेश में है या नेपाल में है या इंडिया में है या कहीं पे भी और है, तो मैं अपने सभी व्यूअर्स को एक अलर्ट या एक वार्निंग जैसे ये देना चाहती हूँ कि जो भी यूज़ कर रहे हैं उनकी तो जो है वो लीगल एक्शन लिया जाएगा। बट अगर कोई भी इंसान, कोई भी आईडी यूट्यूब में या कोई भी एजेंट, कोई भी कंसल्टेंट या कोई भी ऐसा इंसान या कोई भी कॉल आपको आती है, अगर आप उससे हेल्प लेते हैं, क्योंकि नीचे कमेंट्स पढ़ के बहुत सारे लोग जो हैं, जो एजेंट्स हैं, सब एजेंट्स हैं या फ्रीलांसर एजेंट्स हैं, वो कॉल करते हैं लोगों को सर्विसेज के लिए। तो आज मेरी तरफ से एक ये अलर्ट है कि मैं अगर कोई काउंसलिंग कर रही हूँ तो सिर्फ अपने फेस पेज पे, जो कि मैं खुद मेंटेन करती हूँ, उसी पे काउंसलिंग करती हूँ। और जिनके पास पुराने मेरे नंबर हैं उनको भी मैक्सिमम मैंने ब्लॉक किया हुआ है, क्योंकि मेरे कुछ हेल्थ इश्यूज़ हैं जिसकी वजह से मैं ज़्यादा बात नहीं कर सकती। तो अगर कोई भी इंसान आपको फ़ोन करके Jeet Kaur TV या जीत की सर्विसेज की तरफ से आपको कॉल करता है तो ये बात आप समझ लेना कि वो मैं नहीं हूँ, क्योंकि मेरा नंबर किसी के भी पास नहीं है। अगर फेस पेज बना के या फेसबुक आईडी पे मेरी फ़ोटो लगा के विद डिफरेंट नेम या कुछ भी करके कोई मेरे नाम से आपको कोई भी चैरिटी मांगता है या कोई पैसा मांगता है या कोई सर्विस मांगता है या कोई हेल्प मांगता है, तो वो भी मैं नहीं हूँ, क्योंकि मैं अपनी किसी भी टाइप की चैरिटी के लिए किसी से भी कोई पैसा नहीं मांगती। मैं अपनी किसी भी कंसल्टेशन के लिए, किसी भी एडवाइस के लिए या लीगल एडवाइस के लिए या रिलेशनशिप एडवाइस के लिए, ह्यूमन राइट्स एडवाइस के लिए कोई भी पैसा चार्ज नहीं करती, क्योंकि वो मेरी सर्विस एक्टिविटी या वो मेरी वो टाइमिंग है जो मैं अपनी सोसाइटी को, अपने लोगों को देना चाहती हूँ। तो अगर कोई भी टाइप की आपको फ़ोन या मैसेज या आईडी या फेसबुक या इंस्टाग्राम विद मेरी फेस आईडी के साथ अगर है आइडेंटिटी, तो वो मैं नहीं हूँ।
अगर कोई भी किसी को देता है तो वो खुद जिम्मेदार होगा, मैं जिम्मेदार नहीं हूँ। मेरी फैमिली का कोई भी मेंबर मेरी फेसबुक आईडी यूज़ नहीं करते क्योंकि उनके पास ऐसा कोई टाइमिंग नहीं है। मेरा कोई भी रिलेटिव किसी भी टाइप के immigration relationship advising and grief and bereavement adviser नहीं है। उनके टोटली डिफरेंट बिजनेस हैं जिनमें उन्हें एक मिनट भी टाइम नहीं है। तो कोई भी इंसान मेरी फैमिली बन के या कोई और बन के किसी भी कंट्री से अगर आपको कॉल करता है, आपको वर्क परमिट देने का ऑफर करता है या आपसे कुछ पैसे क्लेम करता है, तो वो मैं नहीं हूँ। अगर कोई ऐसी हरकत करता है तो यूट्यूब में आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। मेरे face page you Jeet Kaur TV YouTube पे आप मुझे मैसेज करके इंटीमेट कर सकते हैं, पर वो मैं किसी भी सर्विस के लिए कोई चार्ज नहीं करती और मैं कोई भी टाइप का वर्क परमिट या स्पाउस वीज़ा या किसी भी कंट्री का इमिग्रेशन प्रोसेस नहीं करती। I am retired from immigration process, तो वो एक चीज़ आप अपने याद रखना। बट काउंसलिंग एडवाइस मैं करती हूँ उनको सोच समझ के जिनको मैं कर सकती हूँ तो वो मैं करती हूँ, उसके रिलेटेड मैं वीडियोस भी बनाती हूँ। बट किसी भी टाइप की मॉनेटरी हेल्प के लिए अगर कोई मेरा नाम या मेरा फेस या मेरे टाइप की कोई आईडी बनाता है तो वो मैं नहीं हूँ, ये बात अपने ख्याल में रख लीजिए। दूसरी बात ये कि अगर कोई इंसान खुद का वजूद होते हुए अगर किसी इंसान का जो कि पब्लिक फिगर है, पब्लिक फिगर होने का मतलब है कि हम कोई भी अपडेट पब्लिकली कर सकते हैं अगर हम पब्लिक फेस यूज़ कर रहे हैं, तो वो गूगल में हज़ारों हमारे फोटोग्राफ्स हैं, हमारे अपडेट्स हैं, तो कोई भी वेबसाइट किसी भी रिलेटेड अगर मेरे फेस को यूज़ करती है तो उसके अगेंस्ट लीगल एक्शन लिया जाएगा, वो उस इंसान के अगेंस्ट लीगल एक्शन लिया जाएगा और ये एक अलर्ट है कि वो मैं नहीं हूँ। जो भी लोग इस तरह के किसी भी टाइप के इंसान के हाथ में आते हैं आप मुझे इन्फॉर्म कर दीजिए। किसी की आईडी यूज़ करना, सॉरी किसी का फेस या फोटोग्राफ यूज़ करना अपने पर्सनल बेनिफिट के लिए क्या रीज़न हो सकता है। मैं मानती हूँ कि आप लोगों में से बहुत लोग हैं जो रात के 12 बजे 1 बजे भी मुझे मैसेज करते हैं, जो ये कहते हैं कि मैं आपका फ़ैन हूँ, पर 12 या बजे 1 बजे कोई बात करने का टाइमिंग नहीं होता। आप मेरे फेस पेज पे मैसेज छोड़ सकते हैं, बहुत ही ज़रूरी मैसेज जहाँ पे मैं आपको रिप्लाई कर सकूँ। बाकी अगर आप ये सोचते हैं कि ऐसी हरकतें करने से आप बहुत महान हैं, बन जाएंगे और मैं बदनाम हो जाऊंगी, तो ये सब चीज़ों के लिए हम लोग मेंटली ट्रेंड हैं, हमको पता है कि टेक्नोलॉजी से क्या-क्या हो सकता है। मैं और मेरी फैमिली हम लोग टोटली प्रिपेयर्ड हैं इस चीज़ के लिए, तो उससे मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता एंड आपको भी कोई बेनिफिट होने वाला नहीं है। अगर आप मुझे लाइक करते हैं, मेरे फ़ैन हैं, तो प्लीज़ एक रहम कीजिए हम पे, मुझ पे। मेरी फेस को अपनी प्रोफाइल पिक्चर मत बनाइए, क्योंकि मेरी खुद की एक डिग्निटी है। आप अपनी फेसबुक में क्या क्या करते हैं उसकी जिम्मेदार मैं नहीं हूँ, और ये इलीगल है और क्राइम है अगर आप फेक आईडी बनाते हैं और किसी के फेस को यूज़ करके आप उसका मिसयूज़ करते हैं तो उसके वो भी एक सोसाइटी गाइडलाइंस के अगेंस्ट है। अगर आप बांग्लादेश में हैं, नेपाल में हैं या कहीं पे भी हैं, फेसबुक सभी कंट्रियों में एक्टिवेट है और उसे कंप्लेंट करने से आपके जो भी डिटेल्स हैं, फेक डिटेल्स भी हमारे पास आ जाते हैं। तो इस चीज़ से आप ज़रा परहेज करें। एंड अगर कोई इंसान सोसाइटी के लिए कुछ अच्छा करना चाहता है या अपनी मर्ज़ी से ज़िंदगी जीना चाहता है तो ऐसे काम आप मत कीजिए जिसे आप फ़ैन होते हुए भी दाग लगा रहे हैं। इज़्ज़त ऐसे नहीं दे सकते आप, इज़्ज़त देने के बहुत ज़रिए होते हैं। किसी को अपने दिल में जगह देना बहुत बड़ी बात है, पर अगर आप अपनी फेसबुक फेक आईडी पे, फेसबुक इंस्टाग्राम आईडी से अगर आप फ़ोटो चुरा के मेरे फेस को यूज़ कर रहे हैं तो वो इलीगल है, एक क्राइम है, उसके अगेंस्ट एक्शन लिया जाएगा। उसके लिए मैं सॉरी हूँ, तो आप इस चीज़ को दोहराएं मत। बाकी जो हैं वो मैक्सिमम कैच कर लिए गए हैं। आपको ऐसा करना नहीं चाहिए। आप किस बात से अपने शक्ल को छुपाते फिर रहे हैं मुझे नहीं पता। आपको ऐसी क्यों ज़रूरत पड़ी मेरे फेस लगा के अपनी आईडी बनाने की, मुझे नहीं पता। पर लोग बहुत समझदार हैं, उन्हें पता है कि आप ऐसा क्यों करना चाहते हैं। तो मेरे सभी फॉलोवर्स को, वो फैंस को जो दुबई में हैं, यूएई में हैं या कहीं पे भी हैं, इवन इन नेपाल, इंडिया, जो भी मुझे देखते हैं, पाकिस्तान में भी, तो एक हाथ जोड़ के प्रार्थना है कि मत कीजिए ये, ये गुनाह है और बहुत बहुत नज़दीक है क्राइम के, क्योंकि मैं कोई तोप नहीं हूँ जिससे आपको बहुत बड़ा फ़ायदा होगा, पर मुझे इस चीज़ से ज़रूर तकलीफ़ होगी अगर आप ऐसा करेंगे तो। अगर आप सचमुच में मुझे तकलीफ़ में नहीं देखना चाहते तो मत कीजिए। बाकी अगर आप मेरी ये रिक्वेस्ट से भी नहीं माने तो दूसरे और बहुत सारे एक्शंस ले सकते हैं जो कि ऑलरेडी पाइपलाइन में है। तो please don't do it. This is illegal, this is crime, this is offence and it's against the community guidelines. Thank you for watching.